Hi friends, welcome back to my channel Odisa bloggers Suni. I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। और आज ना मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि आज उड़ीसा के जो फेमस है उड़िया का ट्रेडिशनल जो Marriage से पहले ना बुलाते हैं घर को, लड़का या हो लड़की हो, जे जो भी हो ना उनको बुलाते हैं घर पे खाने के लिए, खाने पे बुलाते हैं। तो हम आज बन बुलाएंगे एक लड़की को खाने पे, तो इसलिए हम तैयारी कर रहे हैं इसी का। तो यहाँ पर मैंने एक पनीर का सब्जी बना कर रखा है कढ़ाई में, देखो आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ और मैं ये पापड़ तल रही हूँ, दाल चावल बना दिया है, इसे ही खाते हैं। और मैं बनाऊँगी या आलू, परवल और बैंगन, इसका इस सब को तलूँगी चावल से। तो चावल का बैटर भी वहाँ पर रेडी होकर रखा है, तो अभी तलूँगी। तो और, और भी तलूँगी मेंदू वड़ा। अभी पापड़ तल रही हूँ। तो मैं आज बुलाने वाले थे, तो सुबह हमने मम्मी ने बुल उनको बोल दिया कि आज हमारे घर आएगा वो खाने के लिए। तो उसने उन्होंने हाँ बोला। तो मैंने इसी का तैयारी में उसी की तैयारी में लगी हूँ। मम्मी भी लग रही लगी है उसी पे। तो मम्मी जा रही है पानी लाने के लिए, तो मैं यहाँ यहाँ तल रही हूँ। तो अभी काम ख़त्म होने के बाद ना मैं जाऊँगी उससे बुलाने के लिए उनके घर। तो बुलाने जब बुलाने जाऊँगी ना तो आएंगे, नहीं तो नहीं आएंगे। ये रिवाज है यहाँ का उड़ीसा का। तो मैं उसी के लिए थोड़ा बिजी हूँ और चाह रही हूँ कि फटाफट काम होते ख़त्म हो जाए तो मैं फटाफट जाऊँगी। अभी तो दिन की साढ़े बारह हो चुकी है, बारह थर्टी ट्वेल्व थर्टी हो गया है, तो फटाफट जाऊँगी। और मैं आज ना कोई भी रेसिपी आप लोगों से साथ शेयर नहीं करूँगी, सिर्फ ब्लॉग ही आज है, आज ब्लॉग ही शेयर करूँगी। तो इसके लिए तो मैंने सुबह से ना आप लोगों के साथ बात भी बहुत करना चाहिए, लेकिन चाहती थी, लेकिन ना मुझे टाइम ही नहीं मिला। यहाँ पर ना मम्मी बुला रही है श्रीनू को, तो मैं यहाँ उनको बोल रही हूँ कि श्रीनू जाओ, नानी बुला रही है। तो मैं यहाँ वॉइस ओवर कर रही हूँ।
क्योंकि आवाज़ में नहीं। तो देखो यहाँ मैंने बहुत बता रही हूँ आप लोगों को कि यहाँ सब मैंने सब्ज़ी बनाया है और ये सब मैं तलूँगी, इसका ये सब बता रही थी। तो थोड़ा गड़बड़ हो गया कि वॉइस में थोड़ा डांट लिया मैंने श्रीनू को तो उसी टाइम तो इसलिए मैंने वॉइस ओवर कर रही हूँ। और यहाँ पर मैंने ये बैंगन जो रखा था, बैंगन को तल रही हूँ। और मैंने उसी में थोड़ा सा तिल डाल दिया था, जो बैटर रेडी करके रखा था ना, उसी में थोड़ा तिल डाला था ताकि हम जो फ्राई करेंगे ना उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। अभी मैं बैंगन को तल रही हूँ। तलने के बाद ना मैं सारे आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगी। अभी श्रीनू आया, थोड़ा बर्तन लेकर मम्मी साफ़ कर रही थी तो बर्तन यहाँ रख दिया। मैंने बोला रख दो यहाँ पर। और ये आ गया पापड़ मांगने के लिए, मम्मी पापड़ तल रही हो तो मम्मा मुझे मेरे को भी एक चाहिए। बस एक मिल गया तो बहुत खुश। बच्चे तो ऐसे ही होती है, जब कोई तलने वाला चीज़ बनाओ ना वो तो उनको ही चाहिए। और बैंगन तो अभी हमारे होने वाला है, हो जाएगा। मरे मैं भी सारे चीज़ तल लूँगी और तलने के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी सारा। देखो ये सारा मैंने तल लिया है, हो गया। खिचड़ी बनाई हूँ और ये देखो मैंने पनीर की सब्जी भी बनाई हूँ और दाल, मेंदू वड़ा जो जो मैंने आप लोगों को बताया था ये सारे हैं रखा है। सारे आप लोगों के क्या जो थंबनेल में दिख जाएगा, पापड़, ये सारे चिप्स, ये सारे आप लोगों को थोड़ा सा नहीं दिख रहा है, चिप्स पापड़ नहीं दिख रहा है तो आपको थंबनेल में दिख जाएगा। देखो आ गया जो हमारा लड़की, वो आके हमारे सब के पाए लगी, प्रणाम किया। तो उसके बाद ये सारे खाने खा खा सॉरी खा रहे हैं। ये जो बीच में क्या पिंक वाला ड्रेस है ना, उसी की शादी है। उसे वो दोनों उनकी उसकी छोटी बहन है। ये सब खाना खा के आगे, ये हमारे कास्ट की नहीं है ना, तो ये सारे बर्तन भी साफ़ कर रहे हैं। हम लोग नहीं करेंगे, ये तो धो के रख देंगे तो हम बाद में साफ़ करके लाएंगे। साफ़ करके आने के बाद ना ये सब आएंगे आगे अलता लगाने के लिए। ये है ट्रेडिशनल उड़ीसा का, उड़िया के ट्रेडिशनल फैशन जो बोलते हैं, फैशन बोल सकते हो आप लोग उसको। उसकी बहन ने अलता लगा रही है।
और ये उसकी एक पड़ोस वाली चाची की बहन, उसकी दोस्त बोल सकते हो, बहन बोल सकते हो, जो भी दोस्त है। और यहाँ पर मैंने जो खाए, खाना खाए थे ना, उसके, उस यहाँ पर मैंने झाड़ू लगा रही हूँ। ये देखो सारे लोग ब्यूटीफुल लग रहा है। और मैंने झाड़ू लगाने के बाद मम्मी यहाँ पर सर को अच्छे से साफ कर रही है, पोछा लगा रही है। मैंने धो लिया झाड़ू से, तो बहुत ज़्यादा पानी हो गया था ना, तो मम्मी ने यहाँ को इसको पोंछ लिया, पोछा लगा लगा लिया, तो फटाक से सूख जाएगा। फैन भी चालू है, पंखा। और देखो वो जो Marriage का है ना, जिसका शादी है, उस उसने उसने लगा लिया और इसने भी लगा लिया, और जिसने लगाया था और उसकी बहन वो भी लगा रही है। तीनों के तीनों लता का डिजाइन ख़त्म हो गया अभी। और इस देखो कितना प्यारा लग रहा है, कितना सुंदर दिख रहा है तीनों, तीन तीन लोगों का पाँव, ब्यूटीफुल। अभी देखो वो जाने के लेके जाने के लिए निकल रहा है, तो वो अभी प्रणाम करके मम्मी से पैसा लेकर गया और पैसा देते हैं उनको। तो मैं भी जा रही हूँ। देखो मैंने बाहर भी आ गई, वो बाहर है, वो जाएगी घर पे जा रहे हैं। और हम लोग मैंने वहाँ पर चेयर पे बैठा था बाहर, और मम्मी और हम लोग बात कर रहे थे। वो अभी जा रही है तो उसको सब बोल रही है कि उसका शादी है तो तुम क्यों आए थे हमारे घर।